नेक्स्ट क्वेश्चन है, a train is moving at a speed of 132 kilometre per hour. ठीक है, स्पीड कितनी दी गई है, 132 किलोमीटर पर आवर, राइट, ये स्पीड है। If the length of the train is 110, ठीक है, metres, how long will it take to cross a railway platform 165 metre long. देखिए ये ट्रेन की लेंथ है, ये ट्रेन है, ये platform है, ठीक है। जब ये ट्रेन, देखिए ट्रेन यहाँ से चलना शुरू करेगी, देखिए यहाँ से, तो कब क्रॉस कर पाएगी, जब ट्रेन का जो ये एंड पॉइंट है ये वाला यहाँ पे आएगा। तो एक्चुअल में कितनी डिस्टेंस कवर की, खुद की डिस्टेंस भी कवर की, खुद की डिस्टेंस कितनी है 110 मीटर, और platform की है 165, तो टोटल डिस्टेंस कितना आ जाएगा, टोटल डिस्टेंस काउंट करना, 100 और 100 दो सौ पैंसठ और 10 पचहत्तर, यानी दो सौ पचहत्तर, टू सेवेंटी फाइव मीटर क्या आ जाएगा, टोटल डिस्टेंस है, राइट। टोटल डिस्टेंस दिया हुआ है, स्पीड दिया गया है, ठीक है ना। अब पूछ रहा है टाइम क्या लगेगा इसको क्रॉस करने में, तो स्पीड का फॉर्मूला क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन टाइम, ठीक है। छोटी क्लासों में हम पढ़ लेते हैं, बस ये वैल्यू पुट कीजिए टाइम की, टाइम का क्या फॉर्मूला हो जाएगा फिर, डिस्टेंस अपॉन स्पीड। डिस्टेंस कितना दिया हुआ है 275 मीटर, ठीक है, और स्पीड कितनी है 132 किलोमीटर पर हावर है। इसको पाँच बटे अठारह से गुना कर दीजिए तो ये मीटर पर सेकंड में आ जाएगा, राइट। मीटर से मीटर कैंसिल, ये सेकंड ऊपर ऊपर चला जाएगा, तो यूनिट क्या रहेगी टाइम की, ठीक है। जो काट सकते हो काटिए, पाँच पे कैंसिल करता हूँ, पंजू पंजू पच्चीस, पंजू पंजू पच्चीस, ठीक है। फिर क्या है, ग्यारह पे कैंसिल हो गया, ग्यारह पंजे पचपन, ग्यारह में ग्यारह, ग्यारह दूनी बाईस, ठीक है। फिर छः पे कैंसिल होगा, छः दूनी बारह, छः तिया अठारह, ठीक है। तो ये तीन ऊपर जाएगा तो कितना हो जाएगा पंद्रह, पंद्रह के डिवाइड में दो सेकंड, यानी समय कितना लगा सेवन पॉइंट फाइव सेकेंड। तो ऑप्शन जो बी है वो सही आंसर है।